सभी साथियों को जय किसान। नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल साथियों। लाइव का नोटिफिकेशन आते ही बता दें कि लाइव हो गया है, क्योंकि आजकल थोड़ा सा लाइव इंटरसेप्टेड हो रहा है, कोई दिक्कत आ रही है लाइव के अंदर। जी आ, जी लाइव हो गया, thank you so much. जैसे कि रोज़ अपने इस समय फसलों के भाव के ऊपर चर्चा करते हैं, तो आज भी अपने फसलों के भाव के ऊपर चर्चा करेंगे साथियों। माफ़ी चाहूँगा, कल किसी वजह से मैं जो था वो फसलों के भाव के ऊपर चर्चा अपने नहीं कर सके, लाइव नहीं आ सका, उसके लिए आप सबसे माफ़ी चाहता हूँ। काफ़ी साथियों के फ़ोन भी आए थे, मैसेज भी आए थे कि आज लाइव नहीं आए, आ, लेकिन किसी काम में व्यस्त होने के कारण कल लाइव नहीं आ सका। आज अपने मुख्यतः बात करेंगे साथियों सरसों के ऊपर, गवार के ऊपर और नरमे के ऊपर। तो सबसे पहले अपने शुरू करते हैं सरसों से। सरसों के अंदर थोड़ा सा हिलजुल हुई है। हिलजुल से मेरा मतलब कि थोड़ी सी सरसों आगे बढ़ी है, थोड़ी सी तेज हुई है। लेकिन मैंने पिछली वीडियो के अंदर जो लास्ट टाइम मैंने वीडियो डाली थी उसके अंदर भी यही बोला था कि सरसों के अंदर तेजी होने को कोई सौ दो सौ रुपये है और मंदा होने को ज़्यादा हो सकती है। ऐसा आ, सारे जो लोग हैं जो जिनसे एनालिस्ट सारे मिले, जिनसे आंकड़े सबसे अपने को मिले हैं, तो यही उनका कहना है कि थोड़ा सा आ, हो सकता है कि सरसों यहीं रुक जाए या थोड़ी सी कोई सौ रुपये तेज हो जाए, लेकिन मंदी होने को भी सरसों हो सकती है। क्योंकि अभी आज ही मैं सुन रहा था किसी एक्सपर्ट की वीडियो, तो वो कह रहे थे कि आ, कुछ मंडियों के अंदर नई सरसों की आवक हुई है राजस्थान की किसी मंडी के अंदर। आ, मैं कल आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। तो अब जो है अगली फसल के बारे में लोग सोचने लगे हैं, जो अगली आने वाली फसल है उसके बारे में थोड़ा लोग सोचने लगे हैं, तो उसका भी एक प्रभाव, एक दबाव इधर रह सकता है। दूसरा, आपको मैंने पहले भी बताया था कि सोयाबीन का बराबर दबाव बना हुआ है, सोयाबीन के कारण भी सरसों के भाव के अंदर की बहुत ज़्यादा बड़ी तेजी नहीं आ सकती। हाँ, ये है कि सरसों का रेट अभी कुछ दिन के लिए यहाँ रुक सकता है या कोई मंदा होने को थोड़ा सा सौ दो सौ रुपये मंदा हो सकता है, ऊपर भी जाएगा तो इतने ही ऊपर जाएगा, इससे ज़्यादा सरसों जो है ज़्यादा साथियों नहीं हो सकती। आ, सरसों की मेनली जो बात है, जो मेन अभी किसानों के पास सरसों बहुत कम संख्या में है, ये कोई रेयर किसान है, बहुत बड़े दिल वाला कोई किसान है उसके पास अभी सरसों है, बाकी किसान लोगों के पास सरसों बहुत कम है। हाँ, आने वाली फसल के बाद का जो भाव पता चलेगा, जैसा कि आज सुनने में मिला एक, एक, एक एक्सपर्ट की मैंने वीडियो सुनी तो वो कह रहे थे कि आज राजस्थान की किसी मंडी में नई सरसों आई थी और उसका भाव चौवन सौ रुपये, चौपन सौ रुपये लगा। तो नई सरसों का जो भाव है वो चौपन सौ रुपये लगा, हालांकि किसान ने नहीं दी या दी वो अलग बात है, लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा कि सरसों के अंदर कोई पूरा आप नहीं कह सकते कि स्टेबिलिटी है या सरसों यही रुक जाएगी, ऐसा आप नहीं कह सकते। सरसों के अंदर भाव के अंदर उथल पुथल हो सकती है साथियों।
आज किसी साथी का फ़ोन आया था, उन्होंने भी यही बताया कि सरसों उन्होंने रख रखी थी, लेकिन अब वो सरसों सेल कर रहे हैं। तो लगभग लगभग लो, लोग जो किसान लोग हैं वो यही समझ रहे हैं कि अगली फसल नज़दीक है, तो सरसों के भाव के अंदर जो है कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं आ सकती और ख़ास करके एक दो दिन के अंदर तो कोई बहुत बड़ी तेजी देखने को सरसों के अंदर नहीं मिल सकती। साथियों, सरसों के रेट की बात करें तो आज विजयनगर के अंदर तिहत्तर सौ पचास रुपये सरसों बिकी। आ, मैं रेट के बारे में कंफर्म आपको बताता हूँ साथियों, एक मिनट जी, सॉरी जी, आज का रेट जो है सरसों का, माफ़ी चाहूँगा, वो पिछला रेट था कोई, वो मतलब कि तो रजिस्टर थोड़े चेंज हो गए थे। संगरिया के अंदर आज सरसों बिकी तिहत्तर सौ अट्ठावन रुपये, रायसेनगर के अंदर पिचहत्तर सौ इकतीस रुपये, कोटा के अंदर छियासी सौ पैंसठ रुपये, अलवर के अंदर छियासी सौ अस्सी रुपये, जींद के अंदर पिचहत्तर सौ चालीस रुपये, बीकानेर के अंदर तिहत्तर सौ साठ रुपये, जोधपुर के अंदर सात हज़ार पचास रुपये, अलवर के अंदर सतहत्तर सात हज़ार सात सौ दस रुपये, नोहर के अंदर सात हज़ार दस रुपये, रेवाड़ी के अंदर तिहत्तर सौ पाँच, गंगानगर के अंदर छिहत्तर सौ तीस, आदमपुर के अंदर इकहत्तर सौ पाँच, ऐलनाबाद के अंदर इकहत्तर सौ दस, कोटा के अंदर तिहत्तर सौ दस, नागौर के अंदर छिहत्तर सौ तीस, गंगापुर के अंदर छिहत्तर सौ सत्तर, आगरा के अंदर सतासी सौ पिचासी, दिल्ली के अंदर सात हज़ार आठ सौ दस, जयपुर के अंदर आठ हज़ार चालीस और भरतपुर के अंदर छिहत्तर सौ बीस रुपये जो है आज सरसों का भाव साथियों रहा है। जी, आगे बात करें, एक साथी पूछ रहे हैं आपके पास सर्दी नहीं है क्या भाई? भाई सर्दी है, लेकिन <laughs> इतनी ज़्यादा भी सर्दी नहीं है, माफ़ी चाहूँगा। हालांकि मैं ज़रा इस रेट की वीडियो के ऊपर ज़्यादा किसी टॉपिक पे बात नहीं करता। Thank you Vinod ji, Saran साहब, भाई साहब। तो गवार की बात करें साथियों, तो गवार के अंदर भी थोड़ा सा गवार हिला है। हिलने से मेरा मतलब थोड़ा सा गवार पॉजिटिविटी की तरफ जा रहा है, थोड़ा सा तेज हो रहा है। एक बार जो बावन बावन तिरपन सौ के घरों में भाव आ गए थे, तो वहां से गवार अभी थोड़ा सा लग रहा है कि थोड़ा सा तेजी की ओर गया है और काफ़ी मंडियों के अंदर छः हज़ार, पचपन सौ, अठावन सौ, छप्पन सौ रेट आज ग्वार का रहा है। तो ग्वार गम में तेजी कोई बहुत बड़ी तो नहीं है, लेकिन तेजी है और लग रहा है कि ग्वार धीरे धीरे जो अपना स्पॉट जो ग्वार ने छोड़ा था उसकी ओर बढ़ रहा है, लेकिन उसके अंदर टाइम लग सकता है, क्योंकि ग्वार को इस बार कोई भी है ना जो एक्सपर्ट था वो नहीं पकड़ पाया। अब उसके डाउन होने के क्या रीजन रहे या क्या बात रही, वो वो सब चीज़ें समझ से बाहर थी। तो लेकिन फिर भी ग्वार अभी एक ग्वार का रुख बन रहा है जो तेजी की ओर रुख बन रहा है, जो पिछले कुछ पिछले वीक में खास करके जो नीचे की तरफ रुख बन रहा था, लेकिन अब जो ग्वार का रुख है वो थोड़ा सा पॉजिटिव बनता हुआ नजर आ रहा है।
और गवार के मामले में किसान भाई काफ़ी सब्र करके बैठे हैं। इस बार कोई गवार बहुत ज़्यादा लोगों ने नहीं बेचा है क्योंकि रेट मिला नहीं। वो दीपावली के पास जो एक रेट मिला था सात हज़ार या सात हज़ार से ऊपर का एक रेट मिला था, उस टाइम भी काफ़ी एक्सपर्ट लोगों ने ये बोल दिया था कि नहीं रेट ऊपर जा सकता है, ऊपर जा सकता है। लेकिन मैंने तो उस टाइम भी आप सबसे हाथ जोड़ के निवेदन किया था कि बहुत ज़्यादा तेज़ी गवार के अंदर नहीं आ सकती। लेकिन अब अपन लोग ये उम्मीद करते हैं कि अगर तेज़ी बनी है तो एक बार दोबारा से वो सात हज़ार वाला या बहत्तर सौ, तिहत्तर सौ वाला स्पॉट मिल जाए तो काफ़ी जो है अपने को उसके अंदर हेल्प हो सकती है साथियों, किसानों को काफ़ी अच्छा रेट उसके अंदर मिल सकता है साथियों। तो ग्वार की मेन बात यही है कि ग्वार की बहुत ज़्यादा डाउन नहीं है, ग्वार तेजी की ओर है और हो सकता है आने वाले एक दो दिनों के अंदर कोई सौ पचास रुपए की और ग्वार के अंदर तेजी हो जाए साथियों। ग्वार के भाव काफ़ी कम मंडियों के मिले आज। रायसेनगर के अंदर ग्वार बिका छह हज़ार इकतीस रुपए। रायसेनगर मंडी जो है ग्वार के मामले में हमेशा तेज रहती है, रही है इस सीजन के अंदर। रावला के अंदर पचपन सौ पाँच रुपये, संगरिया के अंदर छप्पन सौ बीस रुपये, सादुल शहर के अंदर अठावन सौ सतासी रुपये और चार सौ पैंसठ आर डी के भाव आज किसी सज्जन ने भेजे हैं, पचपन सौ पिचासी रुपये ग्वार के भाव रहे हैं साथियों। आप सबसे पुनः निवेदन करूंगा, ये जो वीडियोज होते हैं साथियों, ये प्रैक्टिस वीडियोज होते हैं, ये एनालिस्ट ये आंकड़े इकट्ठे करके वीडियो बनाए जाते हैं, एक्सपर्ट लोगों से बात करके उनसे राय लेके ये वीडियो बनाए जाते हैं। लेकिन सौदा जो है आप अपने हिसाब से करें, आप अपने दिमाग से करें, ऐसा मेरा आपसे एक बार फिर से निवेदन है साथियों। अब अपने बात करते हैं नरमे की। अब नरमे के अंदर कहने को ये कहा जा रहा है कि नरमा मंदा हो गया, लेकिन मैं दोबारा मेरी बात को रिपीट करूंगा जो मैंने परसों रिपीट की थी, नरमा मंदा नहीं हुआ है क्योंकि नरमा तेज ही नहीं हुआ था, नरमा तेज नहीं हुआ था। मैं दोबारा बता दूं कि नरमे के अंदर जो तेजी आई थी सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपए की, वो तेजी इसलिए आई थी क्योंकि नरमे की आवक कम हो गई थी। अब जैसे ही आवक कम होगी तो नरमे का भाव जो है एक बार थोड़ा सा तेज किया गया किसानों को लुभाने के लिए कि किसान लोग जो है वो नरमा लेके आए, तो वही तेजी थी, कोई इंटरनेशनल कोई बहुत बड़ी तेजी नहीं थी, भारतीय जो बाजार है उनके अंदर की बहुत बड़ी तेजी नहीं थी। तो अब गिरावट भी मैं नहीं कहूंगा क्योंकि मेरा सेंटर पॉइंट उस दिन भी तिरासी सौ रुपये था। बहुत एक पंद्रह दिन तक, बीस दिन तक अपन लोगों ने एक सेंटर पॉइंट पिचासी सौ रुपये रखा था, जिससे कि भाव अट्ठासी सौ तक और बयासी सौ के बीच में कहीं उस घरों में भाव थे। लेकिन पिछले हफ्ते मैंने सेंटर पॉइंट जो इसका तिरासी सौ रुपये किया था, उसका कारण यही था कि नरमे के अंदर कोई मंदी नहीं थी तो कोई तेजी भी नहीं थी। अभी भी नरमे के अंदर कोई बहुत बड़ा मंदा नहीं है। आज भी काफ़ी मंडियों के अंदर नरमा अंदर काफ़ी मंडियों के अंदर नरमा जो है आठ हज़ार सात सौ रुपये के इर्द गिर्द बिका है साथियों। आम मंडियों के अंदर नरमा पिचासी सौ से ऊपर रहा है, तो कोई बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। आवक पे डिपेंड करेगा कि अगला जो हफ्ता है, अभी इस हफ्ते के अंदर तो कल एक दिन बचा है, अगला जो हफ्ता है उसके अंदर आवक कैसे रिटेन होती है, आवक तेज ज़्यादा हो रही है या आवक कम हो रही है, उसके उतर उसके ऊपर काफ़ी कुछ जो है डिपेंड साथियों करेगा नरमे के रेट के ऊपर।
लेकिन पुनः बता दूँ, नरमे के ऊपर कोविड का इफेक्ट हो सकता है, ये बात हमें जहन के अंदर रखनी पड़ेगी। उसका रीजन ये है साथियों, क्योंकि अगर कोविड के पेशेंट बढ़ते हैं, जो ये नया वर्जन जो अभी कोरोना का आया है, अगर मान लो उसके अंदर बढ़ोतरी होती है तो नरमे के भाव के अंदर कहीं ना कहीं दिक्कत आ सकती है। तो लेकिन जब तक वो कोई इशू नहीं तो तब तक नरमे के अंदर कोई बड़ी गिरावट जिसको अपने 500-700 रुपए यानी कि एक दिन में कम हो जाए नरमे का रेट, ऐसा कुछ भी नहीं है। 150 की अगर मंदी आएगी तो 150 की तेजी भी आ जाएगी और वो जो सिस्टम है पूरा वो नरमे की इनकमिंग जो आवक है उसके ऊपर डिपेंड करेगी। जो हाजिर मंडियों के अंदर, जो धान मंडियों के अंदर आवक है उसके ऊपर काफी ज्यादा डिपेंड करेगा। ये बात हमें हमेशा से जहन में रखनी होगी साथियों। तो नरमे की बात करें तो कोई बहुत ज्यादा मंदी भी नहीं है, कोई बहुत ज्यादा तेजी भी नहीं है, लेकिन नरमा रुका हुआ है ये अपने कह सकते हैं। नरमे की आवक पे ही नरमे का भाव डिपेंड करेगा और कोई भी सोर्स नहीं है, कोई भी ऐसा इशू नहीं है कि जिससे नरमा एकदम से बहुत ज्यादा नीचे चला जाए या फिर नरमा बहुत ज्यादा ऊपर चला जाए साथियों। आज अपने नरमे के भाव की बात करें साथियों तो नरमा आज चार सौ पैंसठ आरडी मंडी के अंदर इक्यासी सौ अस्सी रुपए, संगरिया के अंदर पिचासी सौ छह रुपए, रावला के अंदर चौरासी सौ पिचानवे रुपए, घड़साना के अंदर तिरासी सौ रुपए, रायसनगर के अंदर चौरासी सौ बासठ रुपए, पीलीबंगा के अंदर चौरासी सौ पैंतालीस रुपए, दादरी के अंदर छिहत्तर सौ रुपए, हिसार के अंदर आठ हजार दस रुपए, दादरी के अंदर यानी कि आपको रेट बता दिया, आदमपुर के अंदर इक्यासी सौ दो रुपए, अनूपगढ़ के अंदर सतासी सौ तीस रुपए, संगरिया के अंदर पिचासी सौ दस रुपए, हनुमानगढ़ के अंदर पिचासी सौ सत्तर रुपए, विजयनगर के अंदर तिरासी सौ सत्तर रुपए, सादुल शहर के अंदर चौरासी सौ रुपए, अबोहर के अंदर तिरासी सौ अस्सी रुपए, रावतसर के अंदर पिचासी सौ सत्तर रुपए, गंगा नगर के अंदर पिचासी सौ दस रुपए, सिरसा के अंदर तिरासी सौ चालीस रुपए और ऐलनाबाद के अंदर तिरासी सौ सत्तर रुपए। मेन बात करें तो नरमे का जो रुझान था वो तिरासी सौ से लेके सतासी सौ के बीच में कहीं बना हुआ नजर आ रहा है साथियों। एक मैं पुनः आपसे निवेदन कर दूं कि जो भी भाई, जो भी साथी कंटिन्यू रोज किसी एक विशेष मंडी का आ, रेट भेज सकता हो सभी जिनसों का, तो उसके लिए बहुत जल्दी हम लोग एक व्हाट्सएप ग्रुप बना रहे हैं जी। मूंगफली के बारे में भी बताएंगे साथी ओम प्रकाश जी, मेरे को मूंगफली के बारे में कोई जानकारी ज़्यादा नहीं मिलती तो मैं नहीं चाहता कि किसी का नुकसान हो जाए मेरी वजह से, इसलिए मैं मूंगफली का रेट नहीं बताता भाई। जब भी मेरे को अवेलेबल होगा तो I should tell everyone, मैं पक्का उसको बताऊंगा। तो मैं आप सबसे निवेदन कर दूं कि जो भाई किसी एक स्पेशल मंडी का भाव रोज भेज सकता हो तो उससे मेरा अनुरोध है कि वो जरूर मेरे को व्हाट्सएप करे nine five two one four double nine triple nine, पिचानवे दो सौ चौदह निन्यानवे नौ सौ निन्यानवे। हम लोग एक ग्रुप बना रहे हैं, ट्रेडर्स का ग्रुप बना रहे हैं, जिसके अंदर हमें भाव का पता लगता रहेगा और आप सबको जो है वो जानकारी रोज दिया करेंगे साथियों। तो कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी टाइम फसलों के भाव के साथ। किसान एकता जिंदाबाद।